फरीदाबाद में चौदह साल की रेप पीड़ित ने किया आत्मदाह, इलाज के दौरान सफदरजंग अस्पताल में मौत। पीड़ित के साथ पड़ोसी युवक ने किया था रेप। बरवाला के खेदड़ थर्मल पावर प्लांट में हुए हादसे के बाद गुस्साए ग्रामीणों ने दो श्रमिकों के शवों को गेट के सामने रखकर किया प्रदर्शन। रात से धरने पर बैठे हैं प्रदर्शनकारी। हादसे की उच्च स्तरीय जांच और दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग। मांगे पूरी नहीं होने तक अंतिम संस्कार नहीं करने की दी चेतावनी। हाईवे भी किया जाम। करनाल हाईवे पर बड़ा हादसा, बच्चों को लेकर स्कूल जा रही डी पी एस स्कूल की बस अल्फा सिटी के सामने हाईवे किनारे डिवाइडर पर चढ़ी। ट्रक ने बस को टक्कर मारी, जिसके चलते स्कूल बस का बैलेंस बिगड़ा। बस के हेल्पर को आई चोट, बच्चों को दूसरी बस से भेजा गया स्कूल। प्रदेश भर में बढ़ते अपराध पर नियंत्रण रखने के लिए बनाई गई स्पेशल टास्क फोर्स को बहादुरगढ़ में बड़ी सफलता मिली। एस टी एफ की टीम ने एक लाख रुपए के इनामी बदमाश जितेंद्र उर्फ जीता को गिरफ्तार किया। आरोपी के पास से एक देसी पिस्टल, छह जिंदा कारतूस और एक पल्सर मोटरसाइकिल बरामद। गुप्त सूचना के आधार पर टांडाहेड़ी गांव के पास से आरोपियों की हुई गिरफ्तारी। भिवानी अनाज मंडी में पहुंची सी एल पी लीडर kiran चौधरी ने उठान के अभाव में सड़ रहे गेहूं और सरसों की फसल के बहाने सरकार पर जुबानी हमला बोला। kiran ने कहा, किसान परेशान हैं और सरकार विदेश में सैर कर रही है। kiran ने कहा कि बारिश तूफान के चलते गेहूं और सरसों सड़ रहा है और सरकार विदेशों में बैगन देख रही है। उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि सरकार किसानों की अनदेखी कर रही है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल Khattar ने Israel के राष्ट्रपति रुवेल से यरूशलेम में मुलाकात की। रुवेल ने Haryana की कृषि से औद्योगिकरण की ओर हो रहे विकास की सराहना की।